अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to GS Academy YouTube channel. आज आपके पास मैं 9th class के कंप्यूटर के सब्जेक्ट के गेस लेकर आया हूं और इन गेसेस में आपको जो है वो मैं एग्जैक्टली कोशिश करूंगा कि आपको एग्जैक्टली वही सब कुछ मैं बता सकूं जो कि आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो आपने वीडियो एंड तक देखनी है। लॉन्ग क्वेश्चंस भी आपके साथ मैं यहाँ पे शेयर करूँगा जो कि specifically according to the pairing scheme के मुताबिक होंगे कि उन्हीं पेयरिंग स्कीम के अकॉर्डिंग आपके पास जो है कंप्यूटर के पेपर में से आपके पास लॉन्ग क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसके अलावा शॉर्ट क्वेश्चंस की भी मैंने पेयरिंग के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूशन कर दी है। तो सबसे पहले तो आपके पास जो चैप्टर 1 है प्रॉब्लम सॉल्विंग से रिलेटेड है, जिसमें आपके पास बोर्ड में इसमें से 4 शॉर्ट क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। ठीक है, इन 4 शॉर्ट क्वेश्चंस ओवरऑल तो फर्स्ट जो पार्ट होता है उसमें से तो आपके पास टोटल 6 क्वेश्चंस होंगे, लेकिन इस चैप्टर में से आपके पास जो होंगे 4 शॉर्ट क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, जिसमें सबसे पहले तो शॉर्ट क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके पास प्रॉब्लम एनालिसिस है, जो कि एक्चुअली सेकंड जो स्टेप है आपके पास अंडरस्टैंडिंग ऑफ प्रॉब्लम, उसके अंदर आपके पास प्रॉब्लम एनालिसिस के बारे में बात की गई है। आफ्टर that आपके पास जो सेकंड the most important आपके पास जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो आपके पास एल्गोरिदम का है। ठीक है, और ये एल्गोरिदम की स्पेसिफिक 2 लाइन की डेफिनेशन आपके पास फर्स्ट चैप्टर में भी मेंशन है। उसके बाद अगर आप बात करें requirements for a flow chart की, तो फ्लो चार्ट के अंदर आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, उनमें आपके पास इनपुट, आउटपुट, प्रोसेसिंग और आपके पास जो फर्दर अगले स्टेप्स हैं उनके बारे में बात यहाँ पर की जाएगी, यानी कि डेटा भी होना चाहिए, प्रोसेसिंग होनी चाहिए, इनपुट होनी चाहिए, डिसीजन मेकिंग होती है। ठीक है, आफ्टर that आपके पास आ जाएगा problem solving steps. Problem solving steps आपके पास कौन कौन से हैं? 5 स्टेप्स हैं जिनके नाम आपने मेंशन करने हैं, जिसमें सबसे पहले defining a problem, understanding a problem, after that आपके पास जो है वो प्लानिंग अ सोल्यूशन है, then candidate solution है, और लास्ट में आपके पास है selecting the best solution. Strategies of defining a problem. अब ये आपके पास फर्स्ट टॉपिक है defining a problem, mean to say कि जिसमें आपके पास गेन the background knowledge आ जाता है, उसके बाद आपके पास यूज गैसेज, और थर्ड आपके पास आ जाता है ड्रॉ अ पिक्चर। ओके, इसके बाद आपके पास नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन आपका फ्लो चार्ट का है और फ्लो चार्ट की 2 लाइन की डेफिनेशन है। आफ्टर that आपके पास प्लानिंग का सोल्यूशन के अंदर आपके पास जो है वो एक स्ट्रेटजी है जिसका नाम है एक्ट it out. तो एक्ट it out जो है वो आपने सिंपल है, जिसके अंदर टू do list task आपके पास बनाया जाता है और उसके अकॉर्डिंग आपने उसको जो है वो मेंशन करना है। इसके बाद आपके पास आ जाता है कैंडिडेट सोल्यूशन, जो कि अनएक्सपेक्टेड अनप्लान्ड सोल्यूशन है, उसको कैंडिडेट सोल्यूशन का नाम दिया जाता है। और फ्लो चार्ट सिंबल्स, इन सिंबल्स के बारे में आपको पता होना ज़रूरी है क्योंकि शॉर्ट क्वेश्चन में वो आपसे पूछ सकता है कि बताएं प्रोसेसिंग का सिंबल क्या है और डिसीजन मेकिंग का सिंबल या इनपुट आउटपुट का सिंबल्स क्या हैं। ठीक है, तो टर्मिनल्स वगैरह का आपके पास। आफ्टर that आपके पास जो सेकंड चैप्टर जो कि आपके पास नंबर सिस्टम्स का है, और नंबर सिस्टम्स में आपके पास जो है अगेन इसमें से आपके पास जो है वो 4 शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, पेपर में आपके पास चैप्टर 2 में से 4 शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे और मैंने यहाँ पे 10 आपके पास टॉपिक्स मेंशन किए, इनमें से 4 टॉपिक्स में से आपके पास जो है वो शॉर्ट क्वेश्चन आ जाएंगे। जिसमें सबसे पहला तो है कि डेसिमल नंबर सिस्टम।
कि आपके पास जो डेसिमल नंबर सिस्टम है वो किस बिहाफ पर आपके पास वर्क करता है, ठीक है। ये डेली यूजेस क्या है, इसकी बेस और इसके जो नंबर ऑफ डिजिट्स इसमें कितने होते हैं, ये आपने लाजमी मेंशन करना है। उसके बाद आपके पास बाइनरी नंबर सिस्टम आ जाता है। बाइनरी नंबर सिस्टम जिसके अंदर आपके पास जो है ये 1 और 0 पर कंसिस्ट करता है, सिर्फ 2 नंबर्स हैं और इसकी बेस 2 है। ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपने साथ साथ लाजमी मेंशन करने हैं। उसके बाद volatile and non volatile memory है जो कि रैम और रोम का डिफ्रेंशिएशन है, और इसी में आपके पास रैम दोबारा डिस्कस की जा सकती है। क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि what is RAM. After that ASCII code एक आपके पास अमेरिकन सिस्टम ऑफ करेक्टर की जो एक इंटरनेशनल सिस्टम पे इसको जो अप्लाई किया गया था, और एक आपके पास लिस्ट बनाई गई है जिसके अकॉर्डिंग आपके पास कंप्यूटर जो है वो सारी की सारी कैलकुलेशंस कर रहा होता है। ये आपके पास सेकंड चैप्टर के अंदर 2 लाइन की डेफिनेशन मेंशन है। स्टोरेज डिवाइसेस आपके पास कौन कौन सी हैं, नाम लिखें, जिसमें आपके पास हार्ड डिस्क आ सकती है, CD drive, DVDs, USBs, flash drive, ये सब कुछ आपके पास जो है स्टोरेज डिवाइसेस में आ सकती हैं, यानी कि इसके लिए आपके पास वर्ड यूज़ किया जाएगा सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस, ठीक है, बात आपने याद रखनी है। इसके बाद आपके पास ट्रुथ वैल्यूज़ की पूछा जा सकता है, जिसके अंदर आपके पास नॉट है या जो है not operator और आपके पास और ऑपरेटर एंड ऑपरेटर्स के बारे में बात होगी, ठीक है, और लॉजिकल ऑपरेटर्स। बूलियन अलजबरा है जीरोज एंड वंस के ऊपर, एंड ऑपरेटर, not operator और ऑपरेटर के बिहाफ पर। After that temporary and permanent storage, जिसके अंदर आपके पास जो है वो रैम और रोम की बात की जाएगी। ओके स्टूडेंट्स, अब आपके पास थर्ड चैप्टर की तरफ चलते हैं। तो थर्ड चैप्टर में भी आपके पास जो है 4 शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछे जा सकते हैं। मैंने 8 यहाँ पे लिस्ट आउट किए हैं और 8 में से आपके पास जो है 4 शॉर्ट क्वेश्चन आपके पास बोर्ड में आने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले आपके पास कम्युनिकेशन चैनल है कि what is communication channel. पहले ही पेज पे आपके पास जो है ये मेंशन है। नेटवर्क्स का टॉपिक है आपके पास ये चैप्टर, जिसके आपके पास टोपोलॉजीज़ की भी बात की जा रही है, ठीक है। तो लेकिन बहरहाल आपने यहाँ पे कम्युनिकेशन चैनल को सबसे पहले आपने नोटिफाई करना है। आफ्टर that network और उसके बेनिफिट्स क्या हैं, ठीक है, नेटवर्क क्या है और उसके बेनिफिट्स क्या हैं, ये भी आपके पास उसके फर्स्ट पेज में ही मेंशन है। सेकंड पेज पे आपके पास एप्लीकेशन ऑफ नेटवर्क में सबसे पहला है फाइल शेयरिंग। फाइल शेयरिंग आपके पास जो है वो इसका टू the point आपके पास आंसर होना चाहिए, ठीक है। और आफ्टर that आपके पास एप्लीकेशन ऑफ नेटवर्क्स के बाद आपके पास आ जाता है सर्वर एंड क्लाइंट का डिफरेंस है। इनकी भी आपने एक एक लाइन की जो डेफिनेशन है उसकी बिहाफ पे आपने इनको डिफरेंशिएट करना है, कुछ भी आपने एक्स्ट्रा वहाँ पे मेंशन नहीं करना। आफ्टर that आपके पास जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है डेटा कम्युनिकेशन का, कि डेटा आपके पास कम्युनिकेट कैसा होता है, ठीक है। और कंपोनेंट्स हैं जिसके अंदर आपके पास सेंडर, रिसीवर, मैसेज आपके पास और आपके पास ट्रांसमिशन चैनल आपके पास आ जाता है। और उसके अलावा जो नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन है वो आपके पास सेंडर और रिसीवर का है। इसमें सबसे पहले आपके पास जो फर्दर इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है वो आपके पास FTP यानी कि file transfer protocol, hyper text Hyper text transport protocol और आपके पास है इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है। ये आपके पास जो है वो शॉर्ट क्वेश्चन है, तीन शॉर्ट क्वेश्चन आपके पास, ठीक है। तो इन तीन शॉर्ट क्वेश्चन में से आपके पास जो है वो पॉसिबल है कि कोई एक शॉर्ट क्वेश्चन आपके पास बोर्ड में क्लिक कर जाएगा, ठीक है। आफ्टर that आपके पास जो चैप्टर 4 है, चैप्टर 4 में से आपके पास दो शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। और दो शॉर्ट क्वेश्चन आपके पास आएंगे पूरे आपके पास जो पेपर हैं उसमें से, उसमें दो शॉर्ट क्वेश्चन होंगे जो कि मोस्टली आपके पास इन्हीं टॉपिक्स में से ही पूछे जाएंगे। जिसमें सबसे पहले तो आपके पास सॉफ्टवेयर पायरेसी है, जो कि एक्चुअली आपके पास जो डुप्लीकेसी के ऊपर है और उसकी टाइप्स हैं, जिसमें आपके पास सॉफ्ट लिफ्टिंग वगैरह, फिशिंग वगैरह आपके पास आ जाती हैं, ठीक है। तो फिशिंग भी आपके पास जो है और सॉफ्ट लिफ्टिंग भी आपके पास फर्दर इंपॉर्टेंट शॉर्ट्स हैं। पेटेंट, पायरेसी और प्राइवेसी, इन तीनों में से आपके पास जो है वो कोई एक पॉइंट आपके पास क्लिक कर जाएगा। और आफ्टर that आपके पास आ जाता है आइडेंटिटी थेफ्ट। आइडेंटिटी थेफ्ट भी आपके पास एक इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, ठीक है। और उसके बाद आपके पास पासवर्ड्स और क्रिप्टोग्राफिक कीज़ के बारे में आपसे बात की जा सकती है। इसमें आपसे अगर वो क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि what is Caesar cipher, ठीक है, आपने वहाँ पे सब्स्टिट्यूशन साइफर के बारे में भी पूछा जा सकता है। तो कुछ आपको इनके बारे में भी आइडिया होना चाहिए। डेटा सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं, इसके अलावा कॉपीराइट लॉज आपके पास कौन कौन से हैं जिनके बिहाफ पर आपके पास जो है वो कॉपीराइट को डिफेंड किया जाता है और आपके पास कॉपीराइट लॉज को आपके पास इशू किया जाता है। तो इसके बाद आपके पास चैप्टर 5 है। सो चैप्टर 5 में आपके पास 4 शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे, दो शॉर्ट क्वेश्चन पहले क्वेश्चन नंबर 2 में होंगे और जो आपके पास दो क्वेश्चन है वो आपके पास आएंगे क्वेश्चन नंबर 3 में पेपर्स में, ठीक है। क्योंकि पहला क्वेश्चन आपके पास MCQs का होता है, क्वेश्चन नंबर 2 आपके पास पहला शॉर्ट क्वेश्चन का सेक्शन है, क्वेश्चन नंबर 3 आपके पास दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन का सेक्शन है और क्वेश्चन नंबर 4 आपके पास थर्ड शॉर्ट क्वेश्चन का सेक्शन है, ठीक है। तो दो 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 करके आपके पास यानी कि टोटल 4 क्वेश्चन आपके पास जो होंगे शॉर्ट क्वेश्चन आपके पास बोर्ड में पेपर में क्वेश्चन चैप्टर 5 में से पूछे जाएंगे। और इनमें आपके पास जो है सबसे पहले इंपॉर्टेंट HTML क्या है और उसके सेक्शंस कौन कौन से हैं, ठीक है। वेब पेज क्रिएशन कैसे की जाती है, 4 स्टेप्स की है। और हाइपर टेक्स्ट यानी कि मार्कअप लैंग्वेज, क्योंकि HTML एक हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज है, तो आपके पास इन दोनों से रिलेटेड आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। हेडिंग्स इन HTML कितनी हैं, 6 हेडिंग्स हैं, ठीक है। जस्ट आपने उनके टैग्स बताने H1, H2, H3, H4, H5, H6, ठीक है। हाइपर लिंक कैसे क्रिएट किया जाता है या हाइपर लिंक क्या होता है, आफ्टर सॉरी टाइप्स ऑफ list यहाँ पे मैं स्किप कर गया। टाइप्स ऑफ लिस्ट आपके पास जो है वो आपने यहाँ पे लाजमी बतानी है, जिसके अंदर आपके पास अनऑर्डर्ड लिस्ट और ऑर्डर्ड लिस्ट की बात है, ठीक है। उनके टैग्स भी आपने साथ मेंशन करने। एंकर टैग जो कि आपके पास जो है वो लिंक करता है एक पेज को दूसरे पेज से। आफ्टर that HTML tags कौन कौन से हैं और इसके अंदर पेयर टैग्स और अनपेयर टैग्स के बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है। ओके स्टूडेंट्स, अब मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन आपके पास लॉन्ग क्वेश्चंस का, कि आपके पास लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे जो कि चैप्टर नंबर 1, 3 और 4 में से होंगे। इन तीन चैप्टर में से आपके पास जो है वो लॉन्ग क्वेश्चंस आएंगे। एक क्वेश्चन चैप्टर नंबर 1 में से होगा, एक क्वेश्चन चैप्टर 3 से और एक चैप्टर 4 में से आपके पास आएगा।
चैप्टर 1 में से आपके पास जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो लॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं वो आपके पास प्रॉब्लम सॉल्विंग और उसके स्टेप्स हैं। इसके अंदर आपके पास सारे स्टेप्स आ जाएंगे, defining a problem, understanding a problem, planning a solution, candidate solution और after that selecting the best solution. ये पांच के पांच स्टेप्स आपके पास जो होंगे इस क्वेश्चन में आएंगे। After that flow chart and purpose of the symbols. अब आपके पास फ्लो चार्ट के बारे में पूछा जा सकता है कि फ्लो चार्ट क्या है और उसके आप उसकी फॉर्मुलेशन बताएंगे कि हर सिंबल जो यूज़ होता है फ्लो चार्ट में उसकी एक्चुअली पर्पज़ क्या है, ठीक है। आफ्टर that आपके पास जो थर्ड इंपॉर्टेंट है वो आपके पास फ्लो चार्ट बनाने का कह सकता है कि आप फ्लो चार्ट बना के दें जिसमें आपके पास टू नंबर्स का एलसीएम लिया जा रहा हो या फैक्टोरियल्स हो, या फिर आपके पास लीप ईयर को कैलकुलेट किया जा रहा हो कि आपके पास जो गिवन नंबर है वो लीप ईयर है या नहीं है, ठीक है। ये तो हो गया आपके पास चैप्टर 1 का सेक्शन। चैप्टर 3 जो कि आपके पास सेक्शन है नेटवर्क से रिलेटेड ये चैप्टर है आपके पास, और इसमें आपके पास TCP/IP layers, IP addresses and types और टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन के बारे में आपसे बात की जा सकती है। यहाँ पर आप ये टोपोलॉजीज़ का भी आपके पास जो है वो क्वेश्चन ऐड कर लें कि आपके पास टोपोलॉजीज़ भी आपके पास जो है वो का क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। TCP/IP layers, IP address and types, types of connections और टोपोलॉजीज़, ये चैप्टर 3 के फेवरेट टॉपिक्स हैं और इनमें से आपके पास जो है वो बोर्ड में क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके बाद आपके पास चैप्टर 4 आ जाता है जो कि आपके पास प्राइवेसी या सिक्योरिटी इश्यूज से रिलेटेड है, जिसमें आपके पास सबसे पहले तो है टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर पायरेसी, जिसमें आपके पास जितनी भी पायरेसीज की सॉफ्टवेयर पायरेसी की जो टाइप्स हैं वो सारी आपने यहाँ पर वन बाय वन मेंशन करनी है। करेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड पासवर्ड के 8 करेक्टर्स की लेंथ होनी चाहिए है, ये आपके पास यूज़र नेम नहीं होना चाहिए, आपका फुल नेम नहीं होना चाहिए, उस बारे में आपसे ये क्वेश्चन हो सकता है। टाइप्स ऑफ साइबर क्राइम कि साइबर क्राइम की हैकिंग हो सकती है, उसके अंदर आपके पास ईमेल के थ्रू हैकिंग हो सकती है, ठीक है। तो आपके पास फ्रॉड है, फ्रॉडुलेंट है, फिशिंग्स हैं, ये आपके पास टाइप्स ऑफ साइबर क्राइम्स हैं। कॉपीराइट लॉ विद एग्जांपल्स, आपके पास कॉपीराइट लॉज हैं, कैसे डिफेंड किया जाता है आपके कॉपीराइट जो आपके अपनी प्रोडक्ट्स हैं तो उनको बाकी प्रोडक्ट्स से कैसे डिफेंड किया जाएगा, तो वो इस टॉपिक में आपसे पूछा जा सकता है। तो स्टूडेंट्स आपके पास ये आपके पास गेस्ट थे कंप्यूटर के 9th class से रिलेटेड, और आपसे जो है वो कंप्लीट डिटेल में मैंने इस बारे में बात की है और I hope so कि आपको जो है वो कंप्लीट पॉइंट्स इन डिटेल आपको जो है वो ग्रैब हो गए होंगे। और best of luck your papers, अपना पेपर जो है वो अच्छे से अटैम्प्ट करें और प्रिसाइजली अपनी स्टडीज़ को जो है वो कंटिन्यू करें। अपना ख्याल रखें, नेक्स्ट वीडियो तक खुदा हाफिज़।